नमस्कार, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय से मैं Dr. Neeranjali Sinha इतिहास विषय से हूँ और आज हम जो व्याख्यान लेंगे वो इतिहास विषय से U G H Y zero one old new और U G H Y A one zero one एक सौ एक से है, जिसका शीर्षक है आधुनिक भारत अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ चौंसठ तक। और आज के व्याख्यान का शीर्षक है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। सबसे पहले हम अठारह सौ सत्तावन की पृष्ठभूमि पर एक नज़र डालेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भारतीय इतिहास की एक बहुत ही महत्वपूर्ण और गौरवशाली घटना थी और यह गौरवशाली घटना एकदम से अचानक नहीं हुई, बल्कि इसका बीज अंग्रेज़ शासन की नीतियों में ही रोपा गया था और जिसका परिणाम अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के रूप में हुआ। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अंग्रेज़ शासकों की साम्राज्य विस्तार की लालसा और उनका आर्थिक शोषण करने की लालसा ने ही भारत में असंतोष को जन्म दिया था। अठारह सौ सत्तावन से पहले भी अंग्रेज़ों की इसी साम्राज्य विस्तार और आर्थिक शोषण की नीतियों ने साम्राज्य को बढ़ाने के लिए अंग्रेज़ी शासकों ने भारतीय नरेशों और भारतीय राजाओं के मन में ये भय उत्पन्न कर दिया कि हमारी रियासतों को भी अंग्रेज़ी साम्राज्य में मिला लेंगे। अब हम ये देखते हैं कि ऐसी कौन सी अंग्रेज़ों की नीतियाँ थीं जिन्होंने असंतोष को या भारतीय जनमानस को असंतुष्ट कर दिया। तो अगर हम देखते हैं तो जैसे अंग्रेज़ों की शासन संबंधी नीति थी, अंग्रेज़ों की लगान संबंधी नीति थी, अंग्रेज़ों की प्रशासनिक नीति थी, अंग्रेज़ों का जातिगत व्यवहार भी भारतीय जनता में एक असंतोष का कारण बना और इन्हीं सब असंतोष ने विद्रोह के किनारे या विद्रोह के अंतिम परिणति पर लाकर खड़ा कर दिया था। और हम ये देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन से पहले कौन से ऐसे छोटे-छोटे विद्रोह हुए। सबसे पहले हम देखेंगे कि सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का विद्रोह हुआ, अठारह सौ छह में वेलोर मठ का विद्रोह हुआ, अठारह सौ सोलह में बरेली में विद्रोह हुआ था, अठारह सौ इकतीस से तैंतीस तक कोल जाति वालों ने विद्रोह किया, अठारह सौ अड़तालीस में कांगड़ा में विद्रोह किया गया और अठारह सौ पचपन से छप्पन में संथाल जाति और ऐसे कई जनमानस ने अंग्रेजी शासन के विरुद्ध आवाज़ उठानी शुरू कर दी गई थी। और ये असंतोष की तीव्रता ही या ये असंतोष की तीव्रता ही इतनी थी जो कि अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह के रूप में परिणति हुई।
कुछ ऐसे कारण भी थे जिसने कि असंतोष को जन्म दिया। उसका तात्कालिक कारणों का प्रत्यक्ष रूप से प्रभाव सैनिकों पर पड़ा। यही कारण था कि अठारह के विद्रोह का आरंभ सैनिकों से शुरू हुआ। सैनिकों का असंतोष भी जनता पर प्रभाव डाला और धीरे-धीरे सैनिकों के साथ-साथ सभी वर्ग के लोग, जैसे मजदूर वर्ग के लोग थे, व्यापारी वर्ग के लोग थे, शिल्पकार थे, रजवाड़े के लोग थे, इन सभी लोगों ने अपने आप को अठारह के विद्रोह में शामिल कर लिया था। अब हम विद्रोह के कारणों पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम राजनीतिक कारण पर बात करेंगे। किसी भी क्रांति या किसी भी विद्रोह के लिए हम किसी भी एक कारण को उत्तरदायी नहीं ठहरा सकते, लेकिन जब हम अन्य सभी कारणों का विश्लेषण करते हैं तो हम पाते हैं कि राजनीतिक कारण की अपनी एक अहम भूमिका होती है। पहले नंबर पर अगर हम देखते हैं तो लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति। लॉर्ड डलहौजी की साम्राज्य विस्तार की नीति इतनी प्रबल थी कि उसने भारत में व्यपगत की नीति, व्यपगत की नीति का मतलब हड़प नीति का उसने यहाँ पर पालन करना शुरू कर दिया। और डलहौजी की हड़प नीति का जो सिद्धांत था उसके हिसाब से उसने ये कहा कि जो भी निसंतान देसी शासक और नरेश हैं उन्हें उत्तराधिकारी के रूप में गोद लेने की आ, कोई भी अनुमति नहीं दी जाएगी। और इस सिद्धांत के तहत डलहौजी ने 1848 में सतारा, जैतपुर और संभल अठारह सौ उनचास, बघाट 1850, उदयपुर अठारह सौ बावन, झांसी अठारह सौ तिरपन, नागपुर अठारह सौ चौवन, इन सभी रियासतों का अंग्रेजी साम्राज्य में विलय कर लिया। यहाँ तक कि डलहौजी ने इस अपने इस सिद्धांत का बहुत ही कठोरता से इसका पालन किया, जिससे अंग्रेज़ों के लिए भारतीयों के मन में असंतोष का उत्पन्न होना स्वाभाविक था। दूसरा कारण राजनीतिक कारण है अवध का अंग्रेजी साम्राज्य में विलय। अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय रियासतों पर अपना नियंत्रण स्थापित करना उनकी एक मंशा थी। उन्होंने ये नियम बनाया था भारतीय रियासतों की समाप्ति करके उनको अपने नियंत्रण में रखा जाए। अवध प्रांत को 1801 में उन्होंने विलय कर लिया और जब अवध प्रांत को उन्होंने अंग्रेजी साम्राज्य में विलय किया तो इसके लिए विरोध शुरू हुआ और लॉर्ड डलहौजी ने क्या आरोप लगाया अवध प्रांत पर कि वहाँ का शासन ठीक नहीं है, वहाँ पर कुप्रबंध है, जिसकी वजह से हमको अवध प्रांत को हम अंग्रेजी शासन में मिला ले रहे हैं। और इसी वजह से अन्य भारतीय नरेशों के बीच में भी ये भय उत्पन्न हो गया कि उनकी रियासतों का को भी एक बार अंग्रेजी साम्राज्य में मिला लिया जाएगा। देशी शासकों के प्रति उपेक्षापूर्ण नीति। लॉर्ड डलहौजी ने मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की उपाधि को समाप्त कर दिया और उसने ये भी कहा कि बहादुर शाह जफर जो है वो अब अपने जो वंशानुगत उनका आवास है वहाँ पर वो नहीं रहेंगे लाल किले में, बल्कि वो अपना वंशानुगत आवास को छोड़ करके मेहरौली के कुतुब मीनार में जाकर रहने का उनको आदेश दिया। इसी तरह से उन्होंने मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर के ज्येष्ठ पुत्र, जो उनका ज्येष्ठ पुत्र था मिर्ज़ा जमा बख्त, उसको भी युवराज स्वीकार करने के लिए मना कर दिया कि वो हम उसको युवराज स्वीकार नहीं कर सकते। इसी तरह से लॉर्ड डलहौजी ने पेशवा बाजीराव के दत्तक पुत्र नाना साहब को भी यह कहा कि किसी समय भी उनकी बिहार की जागीर को हम अपने साम्राज्य में विलय कर लेंगे। तो लॉर्ड डलहौजी की इस तरह की साम्राज्य विस्तार की नीति और जिस तरह से रियासतों को अपने नियंत्रण में करके विलय करने की नीति ने देशी नरेशों के बीच में संदेह उत्पन्न कर दिया था। अब हम अगला बात करते हैं कि अंग्रेज़ों की दासता से मुक्ति की अभिलाषा। साम्राज्यवादी नीति के तहत ही मैसूर, मराठा और अन्य भारतीय रियासतों पर विजय हासिल करके उनकी स्वतंत्रता का हरण कर लिया गया था। प्रारंभ में अंग्रेज़ों ने मुगल सम्राट के प्रतिनिधि के रूप में सत्ता हासिल किया, किंतु बाद में वे अपनी शक्ति का प्रयोग मुगल सम्राट को ही हटाने के लिए, मुगल सम्राट के विरुद्ध विद्रोह करने में लगाने में लग गए। यह अंग्रेज़ों का कदम एक तरह से मुगल सम्राट के विरुद्ध में था। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट हम बात करेंगे क्रीमिया और अफगानिस्तान का युद्ध। कहीं ना कहीं परिस्थितियां भी भारतीय जनता को या भारतीय सैनिकों को, परिस्थितियों ने भी यह स-, यह दिखाया कि वे अंग्रेज़ों के विरुद्ध आवाज़ उठा सकते हैं। अफगानिस्तान में अंग्रेज़ी सेना को 1841 और 42 में असफलता का सामना करना पड़ा। उस असफलता का प्रभाव ईस्ट इंडिया कंपनी की भारतीय सेना पर भी पड़ा कि जब सेना अजेय नहीं है, अगर हम दृढ़ संकल्प और दृढ़ निश्चय लें तो हम अंग्रेजी सेना को हरा सकते हैं। इसी तरह से क्रीमिया के युद्ध में जो कि 1856 और सत्तावन में हुआ, उसमें भी अंग्रेज़ों की असफलता से यह सिद्ध हो गया भारत की अंग्रेजी सेना को पराजित किया जा सकता है और भारतीयों ने अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए स्वतंत्रता आंदोलन को और भी तीव्र करने का निश्चय कर लिया। अब हम राजनीतिक कारणों के बाद हम प्रशासनिक कारणों पर चर्चा करते हैं। भारतीयों के असंतोष का, जैसा कि आपने देखा कि हमने अभी विद्रोह के कारणों पर राजनीतिक कारण पे बात करें, अब हम ऐसे कौन से प्रशासनिक कारण थे जिनकी वजह से भारतीय जनमानस में अंग्रेज़ों के खिलाफ एक असंतोष हुआ। तो जब हम देखते हैं कि असंतोष का एक कारण क्या था कि अंग्रेज़ों की नवीन शासन पद्धति को समझने में भारतीयों को कठिनाई महसूस हो रही थी, क्योंकि जो पुरानी शासन पद्धति चली आ रही थी उसको अंग्रेज़ों द्वारा समाप्त कर दिया गया था। अब जो नवीन शासन पद्धति थी उसमें क्या चीज़ें ऐसी थी जिसको स्वीकारने में भारतीय नहीं तैयार थे? उसका कारण ये था कि जो ताल्लुकेदार थे, जो जमींदार थे, जो राजवंश के लोग थे, उन सभी के अधिकारों को, विशेषाधिकारों को और उनको जो भी विशेष लाभ प्राप्त किए गए थे वो अंग्रेज़ों द्वारा समाप्त कर दिए गए थे और उनका कहना था कि नवीन शासन पद्धति में अब उसकी कोई आवश्यकता नहीं रह गई है। इसी तरह से अंग्रेज़ों की लगान व्यवस्था भी असंतोषजनक थी। किसानों पर लगान का भार बहुत ज़्यादा था और किसानों से ज़मींदारों को कोई विशेष अधिकार नहीं दिया गया था। और इसी तरह से प्रशासनिक व्यवस्था में हम देखें तो अंग्रेज़ों की पुलिस व्यवस्था और न्याय व्यवस्था भी संतोषजनक नहीं थी। अब फारसी भाषा को हटाकर अंग्रेज़ी भाषा को न्यायालय और शासन की भाषा के रूप में बना दिया गया था, जिसकी वजह से भी असंतोष का कारण था। अंग्रेज़ों की जो लगान नीति थी उसके विरुद्ध इतना प्रबल विरोध था कि लगान वसूल करने के लिए घुड़सवारों को भेजा जाता था, बिना घुड़सवारों के लगान वसूल नहीं होता था। एक मैं उदाहरण दूंगी, पानीपत जिले में 136 घुड़सवार थे जो कि लगान वसूल करने जाते थे, जबकि 22 घुड़सवार ऐसे थे जो पुलिस की सहायता के लिए या पुलिस का कार्य करने के लिए थे, जबकि जनमानस की रक्षा और सुरक्षा के लिए 22 घुड़सवार कम थे, जहां की ज़्यादा घुड़सवारों की ज़रूरत होती थी। कई ऐसे किसान थे, कई ऐसे व्यक्ति थे जिनकी भूमि छीन ली गई थी क्योंकि वो लोग अपनी भूमि पर कानूनी अधिकार को सिद्ध नहीं कर सके थे। और इसी तरह से अवध के तालुकेदारों को तो सबसे ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा। उनमें से ज़्यादातर लोगों को अपनी आधे से ज़्यादा ज़मीन खोनी पड़ गई या किसी कोई कोई ने तो सारी ज़मीन अपनी, सारी भूमि अपनी खो दी थी। प्रशासन में भारतीयों के साथ भेदभाव किया जाता था। प्रशासनिक उच्च पदों पर किसी भी भारतीय को नहीं रखा जाता था। भारतीयों के लिए सिर्फ सूबेदार का ही पद था, उससे ऊंचा पद उन्हें नहीं दिया जाता था, ये कह के कि भारतीय उच्च पदों के योग्य नहीं है। और उन सारे प्रशासनिक पदों पर, उच्च पदों पर सिर्फ यूरोपियन को, यूरोपीय व्यक्तियों को ही रखा जाता था और वो यूरोपीय व्यक्ति उस पद पर अपने आप को एकाधिकार समझते थे। जब राजा राम मोहन राय के बेटे को एक असैनिक, बंगाल का असैनिक सेवा पद, उच्च पद दिया गया, तो अंग्रेजी सारे अखबारों में इसकी चिंता व्यक्त की गई थी क्योंकि उन्हें लगा एक भारतीय को कैसे उच्च पद दे दिया गया। 1833 में कंपनी से एक आदेश पत्र आया जिसमें ये आश्वासन दिया गया था कि अब रंग, जाति, भेद किसी भी आधार पर सार्वजनिक सेवाओं पर पद देने में कोई भेद नहीं किया जाएगा। किंतु अंग्रेज़ों ने अपनी इस सिद्धांत को भारत में लागू नहीं किया। इससे सभी शिक्षित भारतीय असंतुष्ट हो गए थे। उन्हें किसी भी तरह का राजनीतिक और प्रशासनिक अधिकार प्राप्त नहीं था।
उन्हें शासन में शामिल नहीं किया गया। अठारह में सर सैयद अहमद खान ने अठारह के विद्रोह पर अपनी एक किताब लिखी जिसका नाम था असबाब ए बगावत ए हिंद, जिसमें उन्होंने ये लिखा था और जिसमें उन्होंने ये कोट किया था कि अठारह के विद्रोह का सबसे महत्वपूर्ण कारण ये था कि भारतीयों का प्रशासनिक तंत्र में उच्च पदों पर ना होना। और इसके इसके बाद से इस भेदभाव की नीति ने भारतीयों के मन में कहीं न कहीं असंतोष को जन्म दिया। उनके प्रति, अंग्रेज़ों के प्रति एक घृणा की भावना उनमें आई और अठारह के विद्रोह को एक विस्तृत और प्रभावी बना दिया गया। अब हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से आर्थिक कारण थे जिसकी वजह से अठारह का विद्रोह हुआ। तो हम इन आर्थिक कारणों पर जो कि अर्थ से संबंधित थे और ये आर्थिक कारण कैसे भारतीयों से को सीधे-सीधे प्रभावित किया, हम इस पे अभी चर्चा करते हैं कि उन आर्थिक कारणों पर चर्चा करेंगे। अठारह के विद्रोह के लिए अंग्रेज़ों की आर्थिक शोषण की नीति भी उत्तरदायी रही। अब कैसे भू राजस्व व्यवस्था में, जैसे कि मैंने अभी चर्चा किया था कि भू राजस्व व्यवस्था में नए सुधार जो किए गए उससे किसानों की स्थिति दयनीय होती चली गई और फ़ायदा अंग्रेज़ों को होता गया। जैसे भारत के उद्योग धंधे उन नष्ट हो गए थे, शिल्पकारों दस्तकारों की बड़ी संख्या ऐसी हो गई थी जो मजदूर बन गई थी और सूती वस्त्र उद्योग पूरी तरह से नष्ट हो गए थे। ढाका जो भारत का मैनचेस्टर हुआ करता था जंगल बन गया था। मुर्शिदाबाद पूरी तरह से नष्ट हो गया था और सूरत का भी यही हश्र हुआ था। भारतीय बाजार अब पूरी तरह से अंग्रेज़ों के नियंत्रण में आ चुके थे। तटकर नीति और आंतरिक चुंगी व्यवस्था ने ब्रिटिश हित के लिए बनाई गई थी, न कि भारतीय हित के लिए बनाई गई थी। भारत का जो कच्चा माल था वो पूरा का पूरा ब्रिटेन चला जाता था और भारतीय बाजार पूरी तरह से ब्रिटिश बने हुए माल से पूरी तरह से भरा पड़ा हुआ था। ब्रिटेन के तैयार माल से भारत का बाजार बद पूरी तरह से भरा हुआ था और जाहिर बात है कि ब्रिटेन में मशीन से वस्तुएं निर्मित होती थीं तो वो ज़्यादा अच्छी होती थी और इसी कारण से भारत के जो लघु उद्योग थे, कुटीर उद्योग थे, घरेलू उद्योग थे, वो सब के सब धीरे-धीरे समाप्त होते चले गए। और मैं आपको बताऊं कि 19वीं शताब्दी में के शुरू में भारतीय मलमल पर 27% और सूती कपड़े पर 71% शुल्क लिया जाता था और रेशमी कपड़ों पर 90% कर लिया जाता था। और जो भारत आने वाला इंग्लैंड का जो सब वस्तुएं थीं उन पर केवल 3.5% और ऊनी वस्त्रों पर दो प्रतिशत कर लिया जाता था। इतना ज़्यादा एक तरह से डिस्क्रिमिनेशन था या इतना ज़्यादा भेदभाव था। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या था ऐसा करने का? उसका था कि विश्व की मंडी पर भारत के वस्तुओं को रोकना और यहाँ तक कि भारतीय वस्त्रों की पहुँच विश्व मंडी तक ना हो ना हो जाए, इसको रोकना था और भारत में भी भारत के बाज़ार को पूरी तरह से बंद करना था। इसलिए ये रेशियो के साथ, इस अनुपात के साथ कर लगाए गए थे। परिणाम क्या हुआ कि बुनकरों के जीविका का साधन नष्ट हो गया, पूरी तरह से उनका साधन खत्म हो गया। और यही कारण था कि बुनकरों ने भी, उद्योग धंधों वाले व्यापारियों ने भी अंग्रेज़ों के विरुद्ध आवाज़ उठानी शुरू कर दी। अब क्या हुआ, उद्योगों के नष्ट होने से और कृषि के वाणिज्यीकरण से, ये दो आर्थिक कारण रहा जिनकी वजह से कंपनी के शासनकाल में, जब ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन था, उस समय 1770 से लेकर 1837 तक बहुत भयंकर अकाल पड़े। यहाँ तक कि 1837 का जो अकाल था उसमें लगभग लगभग आठ लाख लोग जो थे वो मारे गए थे। लेकिन इन पीड़ितों की सहायता के लिए अंग्रेज शासन ने, अंग्रेजी शासन ने कोई भी संतोषजनक सहायता मदद नहीं किया था। इसी समय हमारे राष्ट्रीय नेताओं में दादा भाई नौरोजी ने बताया धन निष्कासन के बारे में, ड्रेन ऑफ वेल्थ के बारे में जनता का ध्यान आकर्षित किया और उन्होंने बताया कि कैसे भारत का धन भारत के लिए उपयोग में नहीं किया जा रहा है बल्कि ब्रिटेन के लिए वहाँ पर धन, भारत के धन का उपयोग किया जा रहा है। और सोने की चिड़िया कहने कहलाने वाला भारत आज निर्धन होता चला जा रहा है और अंग्रेज़ अमीर होते चले जाते हैं। इस विषय पर अंग्रेज़ मेजर विंगेट ने लिखा है कि भारतीय साम्राज्य की सैनिक रक्षा के लिए ब्रिटेन के खजाने से एक भी शिलिंग खर्च नहीं होता था। जितना भी उपहार था, जितना भी सार्वजनिक ऋण था, जितना भी सैनिकों का खर्चा था, उनके वेतन थे, अधिकारियों के वेतन थे, वो सब कुछ भारतीय अर्थव्यवस्था से ही किया जाता था और जिसकी वजह से भारतीय अर्थव्यवस्था धीरे-धीरे पंगु होती चली गई। कंपनी की आर्थिक नीति ने भारत के ज़मींदारों, तालुकेदारों, छोटे व्यापारियों, मजदूर वर्ग, इन सबको रसातल में पहुंचा दिया था। इनको बहुत ही निचले स्तर तक ये लोग आ गए थे। 18वीं और 19वीं शताब्दी की हम अगर बात करते हैं तो निरंतर कंपनी के कई भागों में विरोध और विद्रोह होते चले गए थे, जिसकी अंतिम परिणति हमें दिखाई देती है अठारह के विद्रोह में। अब हम चर्चा करेंगे, हमने राजनीतिक कारणों पर चर्चा कर ली, प्रशासनिक कारणों पर किया, आर्थिक कारणों पर किया। अब हम चर्चा करेंगे वो कौन से सामाजिक और धार्मिक कारण थे जिनकी वजह से समाज में और धर्म के नाम को लेकर के लोगों में असंतोष हुआ। क्योंकि यह भी एक अहम कारण होता है कि जब हम समाज के विरोध में जाते हैं, समाज की एक व्यवस्था के विरोध में जब हम कार्य करते हैं या हम जब किसी को धर्म के ऊपर आरोप लगाते हैं तो उसको भी स्वीकारना कठिन होता है। तो अब हम चर्चा करेंगे सामाजिक और धार्मिक कारणों की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अंग्रेज़ों का अधिकारियों का भारतीयों के प्रति बहुत सम्मानजनक व्यवहार नहीं होता था, बल्कि मैं ये कहूँ कि कहीं ना कहीं एक दुर्व्यवहार की भावना होती थी। क्यों? क्योंकि अंग्रेज़ हमेशा भारतीयों को एक काले की संज्ञा देते थे। दूसरा, वो उनको अपने समकक्ष नहीं समझते थे। उन्हें लगता था कि अंग्रेज़ सर्वोच्चता की श्रेणी में है और उस श्रेणी में भारतीय नहीं पहुंच सकते हैं। बल्कि मैं ये भी कहूं कि उन लोगों ने तो भारतीय समाज को भी असभ्य समाज कहा कह दिया था। और एक विलियम बेंटिंक और डलहौजी के काल में जो जो नीतियां लागू की गई थी वो सब की सब उस समय में ये कहा गया कि सामाजिक सुधार के नाम पर समाज का व्यवस्था को बदलने की है। हालांकि हो सकता है विलियम बेंटिंक ने और डलहौजी ने एक सुधार के तहत ये सब करने का किया हो, लेकिन क्या कौन-कौन से ऐसे सुधार थे? जैसे अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा, कैम्बेल और हार्डिंग के समय 1844 में नरबलि का दमन, सर जॉन शोर के समय सत्रह सौ पंचानवे में कन्यावध, एलनबरो अठारह सौ तिरालीस में दास प्रथा और बाल विवाह अधिनियम, विधवा विवाह, पुनर्विवाह 1856, अंतरजातीय विवाह का भी अंग्रेज़ों ने समर्थन किया। लेकिन हो सकता है ये एक सुधार की श्रेणी में होते, किंतु उस समय उस समय का समाज जो कि थोड़ा कट्टरपंथी और रूढ़िवादी समाज था, उस समय के समाज ने, ने इन सुधारों को स्वीकार नहीं किया, बल्कि इसको अपने भारतीय धर्म से जोड़कर देखने की उन लोगों ने कोशिश की। और भारतीय समाज में धर्म जो था वो एक जीवन की धुरी थी। जीवन के इर्द गिर्द चारों तरफ भारतीय धर्म घूमता था। अतः जब ईसाई मिशनरी भारत में आए और सरकार का उनको समर्थन प्राप्त हुआ तो जनता ने इसको स्वीकारने से इनकार कर दिया, क्योंकि उन्हें लगा कि ईसाई मिशनरियों का आना हमारे लिए एक धार्मिक उत्पीड़न के समान है। 1813 में ईसाई मिशनरियों को भारत आने की अनुमति दी गई और भारत में जो हमारे ब्रिटिश अधिकारी थे उन लोगों ने उनको समर्थन भी दिया। बहुत बड़ी संख्या में पादरी भारत आए और ईसाई मिशनरी के माध्यम से उन्होंने भारतीयों को का धर्म परिवर्तन करना शुरू कर दिया।
अंग्रेज़ सरकार का उनको पूरी तरह से संरक्षण प्राप्त था, इसलिए वो अपने इस कार्य को जोर शोर से कर रहे थे। उन्होंने स्कूलों में जाकर के छात्रों को ईसाई धर्म की शिक्षा देना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि सेना में भी सैनिकों को उन्होंने ईसाई धर्म की शिक्षा देने लग गए। जब अकाल पड़ा था और बहुत से लोग बेघर हो गए, अनाथ हो गए, तो उन लोगों को भी ईसाई मिशनरियों ने, पादरियों ने धर्म परिवर्तन के लिए प्रोत्साहित किया। ये अकाल पड़ा था, मैंने जैसे बताया 1837 के अकाल के समय ये ईसाई मिशनरियों द्वारा कार्य किया गया और इन ईसाई धर्म प्रचारकों को बहुत सारी सुविधाएं दी गई। यहाँ तक कि आगरा में ईसाई मिशनरियों के द्वारा ईसाई धार्मिक साहित्य के लिए एक मुद्राएं का भी स्थापना वहाँ पर की गई। ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, मंदिरों और मस्जिदों की भी जो जायदाद थी, जो संपत्ति थी, उस पर भी कर लगा दिया और 1850 में धार्मिक अयोग्यता अधिनियम और लेक्स लोकी कानून को पारित किया गया। अब इस कानून को पारित करने का क्या उद्देश्य था? हिंदू रीति रिवाजों में परिवर्तन करना। अब परिवर्तन क्या हुआ? अभी तक जो धर्म परिवर्तन करते थे उनको उनकी पैतृक संपत्ति से वंचित कर दिया जाता था, लेकिन इस अधिनियम के द्वारा अब ये कहा गया कि जो भी व्यक्ति अगर ईसाई धर्म को अपना लेता है तो उसको उसकी संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा। और इस अधिनियम से कंपनी के दोहरे चरित्र को साबित कर दिया। एक तरफ तो ईसाई धर्म के प्रचार के लिए धर्म परिवर्तन से लाभ था, तो दूसरी तरफ डलहौजी की गोद लेने की प्रथा थी जो निषेध थी, जो हिंदू धर्म के खिलाफ थी। परिणाम ये हुआ कि हिंदू समाज ने इसे सोचा कि हमारे धर्म पर, हमारे प्रचलित जो धर्म कानून है उस पर ये एक हस्तक्षेप माना और जनता ने कंपनी के शासन के विरोध में विद्रोह करने पर आमदा हो गई थी। अब हम बात करेंगे सैन्य कारण के। ये, ये सारे कारणों को अंजाम तभी मिलता जब कहीं ना कहीं सैनिकों के असंतोष को सामने आता। तो अब हम बात करेंगे कि ऐसे कौन से तत्व थे, ऐसे कौन से कारक थे जिनकी वजह से सैनिकों में असंतोष उत्पन्न हुआ। तो हम अब सैनिक कारण पर आते हैं। अठारह के विद्रोह के राजनीतिक, प्रशासनिक, आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक कारण इतने प्रभावी के होने के बाद भी अगर सैनिक असंतोष नहीं होता तो शायद विद्रोह का स्वरूप इतना गौरवपूर्ण और व्यापक नहीं होता। सैनिक असंतोष को इसीलिए महत्वपूर्ण कारक के रूप में माना जाता है। ब्रिटिश सेना में बंगाल में लगभग 60 प्रतिशत सैनिक अवध और उत्तर पश्चिमी प्रांत से आते थे।
इनमें से अधिकांश राजपूत और ब्राह्मण होते थे और इन लोगों ने जो सेना के नियम बनाए गए थे उन सेना के नियमों को मानने से अस्वीकार कर दिया था। यहाँ तक कि चार्ल्स नेपियर ने तो यहाँ तक कह दिया था भारतीय सैनिकों के लिए कि ये उच्च जाति के भाड़े के सैनिक कहा और इन सैनिकों पर वे किसी तरह का भी विश्वास नहीं करते थे। अंग्रेजी सैन्य नीति के हिसाब से भारतीयों को सेना में कोई उच्च पद नहीं दिया जाता था। इसमें भी भेदभावपूर्ण नीति अपनाई जाती थी। कॉर्नवालिस की आंग्लीकरण की नीति ने तो यहाँ तक कह दिया था, सिद्ध करने की कोशिश की थी कि भारतीयों को के सेना में कोई भी पद की वृद्धि नहीं की जाएगी। भारतीय सैनिकों के वेतन बहुत कम थे, उनको सात रुपये प्रति महीने के हिसाब से वेतन दिया जाता था। उनके रहने और खाने की व्यवस्था अच्छी नहीं थी और समय-समय पर अंग्रेज़ अधिकारियों के द्वारा उनके साथ दुर्व्यवहार भी किया जाता था। यही कारण है कि भारतीय सेना में असंतोष उत्पन्न हुआ। एक बात की चर्चा मैं यहाँ और करना चाहूँगी कि अंग्रेजी सेना के दो भाग होते थे। पहले भाग में अंग्रेज अफसर होते थे और अंग्रेज ही सैनिक होते थे। दूसरे भाग में अंग्रेज अफसर होते थे किंतु सैनिक जो होते थे वो भारतीय होते थे और अंग्रेज सैनिकों की अपेक्षा भारतीय सैनिकों की संख्या ज़्यादा होती थी। उसका अनुपात जो होता था वो पाँच और एक का अनुपात होता था। इस अनुपात में दूसरे भाग की सेना का स्ट्रक्चर होता था। इसके बाद भी भारतीयों की संख्या अधिक होने के बाद भी भारतीयों को कोई सुविधाएं नहीं मिलती थी और उनके साथ व्यवहार भी अच्छा नहीं किया जाता था, उनका महत्व नहीं के बराबर था। इस प्रकार अगर हम देखते हैं तो एक और असमान वेतन था, भेदभाव की नीति थी, उच्च पदों पर उन्हें आसीन नहीं किया जाता था, अवध का विलय अंग्रेजी साम्राज्य में कर लिया गया था। ये सब सैनिक असंतोष का एक बहुत बड़ा कारण था। बंगाल की सेना के सैनिक उसी राज्य से आते थे और बंगाल के सैनिकों में इसलिए भी गुस्सा था कि बंगाल के सैनिक अवध प्रांत के जितने भी असैनिक थे उनकी भावनाओं को वो सामने लाते थे, उनकी भावनाओं को वो सामने लाकर उजागर करते थे, क्योंकि उन्हें ये अनुभव हो गया था कि जो शक्ति अंग्रेज़ों ने हमसे हासिल की है उसी शक्ति से वो हमारे ही भारतीय राजाओं को नष्ट करना चाहते हैं, ख़त्म करना चाहते हैं और इसका उन्हें एक अफसोस था या इसका उन्हें असंतोष था। इसके अतिरिक्त 1856 में कैनिंग के द्वारा एक नियम लाया गया, एक अधिनियम लाया गया, सामान्य सेना भर्ती अधिनियम। लॉर्ड कैनिंग 1856 में एक अधिनियम लेकर आए जिसका नाम था सामान्य सेना भर्ती अधिनियम। अब इसके अंतर्गत क्या था? इस अधिनियम के अंतर्गत बंगाल के जितने भी भावी सैनिक थे उनके लिए ये कहा गया कि जिस समय भी सरकार को आवश्यकता पड़ेगी आपको कहीं पर भी भेजा जा सकता है, यहाँ तक कि आप सैनिकों को समुद्र पार भी अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आप वहाँ जाएंगे। और उस समय ये हिंदू धर्म के अनुकूल नहीं था समुद्र को पार करना, जिसके लिए भी सैनिक इसके लिए तैयार नहीं थे। अठारह में तो विद्रोह हुआ ही, परंतु एक नज़र हम पीछे डालते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत सारे छोटे-छोटे विद्रोह हुए थे जिसका कि व्यापक रूप हमें अठारह में देखने को मिला। जैसा कि मैंने पहले अभी चर्चा किया था, बक्सर का युद्ध विद्रोह था जिसमें मीर कासिम के विरुद्ध लड़ते लड़ते मुनरो की सेना की एक बटालियन नवाब की सेना के साथ मिल गई थी, जिस पर मुकदमा चला और 24 सिपाहियों को जान से मार दिया गया था। इसी तरह से 1806 में धार्मिक विरोध सेना हुआ था, जिसमें कि वेलोर में हुआ था, जिसमें लोगों को माथे पर तिलक लगाने के लिए, दाढ़ी रखने के लिए और पगड़ी पहनने को लेकर हुआ था। और इसी समय हैट पहनने के लिए भी कहा गया था। और आपको मैं बताऊं कि हैट पर एक तुर्रा लगा हुआ होता था, तुर्रा था वो चमड़े का होता था और पंख जो लगा होता था जो कि गाय और सुअर के चमड़े से बनाया जाता था। तो ये भी एक सैनिक विद्रोह का एक कारण था, क्योंकि ये भी हमारे धर्म के हिसाब से कहीं ना कहीं नहीं था, जिसकी वजह से भी विद्रोह हुआ। और इसके बाद बैरकपुर, बंगाल में बैरकपुर में 1824 में सिपाहियों ने समुद्र मार्ग से बर्मा जाने के लिए मना कर दिया था, जिसकी वजह से भी उनको सैंतालीसवीं रेजिमेंट उस समय थी, जिस सैंतालीस रेजिमेंट को भंग कर दी गई थी और बहुत सारे सिपाहियों को फांसी दे दी गई थी। ये छोटे-छोटे से विद्रोह हैं जिनको मैं एक नज़र उन सब पे आप लोगों को डालने के लिए बता रही हूँ। 1844 में बंगाल में फिरोजपुर की 64वीं रेजिमेंट, उनको अतिरिक्त भत्ता न मिलने पर सिंध जाने से मना कर दिया, उस रेजिमेंट को भंग कर दिया गया, सभी को सजा दी गई। लॉर्ड डलहौजी के काल में अठारह सौ उनचास में 22वीं रेजिमेंट देशी पैदल सेना, 1850 में 66वीं देशी पैदल सेना, अठारह सौ बावन में 38वीं देशी पैदल सेना ने बगावत कर दी थी। इन उपरोक्त कारणों से अठारह सौ चौवन में डाकघर अधिनियम आया। डाकघर अधिनियम पारित होने से सैनिकों को दी जाने वाली जो निःशुल्क डाक सुविधा थी उसको ख़त्म कर दिया गया। इससे सैनिकों में असंतोष उत्पन्न हो गया था। अठारह सौ उनतालीस और 1842 के बीच आंग्ल अफगान युद्ध हुआ। इस आंग्ल अफगान युद्ध में अंग्रेज़ों की हार और पंजाब के साथ संघर्ष करने में अंग्रेज़ों को जो भारी क्षति हुई, इन दो घटनाओं ने भारतीय सैनिकों को इस बात का एहसास कराया कि अंग्रेज़ी सेना अजेय नहीं है। अगर हम दृढ़ निश्चय, दृढ़ संकल्प कर लें तो हम अपने उद्देश्य को प्राप्त कर सकते हैं, हम उनको पराजित कर सकते हैं, जिसका अवसर उन्हें अठारह के तात्कालिक कारण चर्बी लगे कारतूस ने दिया। तो ये सैनिकों के छोटे-छोटे असंतोष थे। इन असंतोष को आखिरी अंजाम दिया अठारह के चर्बी लगे कारतूस ने, जिनको कि इस घटना को हम भारतीय इतिहास में कहते हैं कि अठारह का यह तात्कालिक कारण था। तो अब हम तात्कालिक कारण पर आते हैं। किसी भी घटना, किसी भी क्रांति, किसी भी विद्रोह के लिए तात्कालिक कारण जरूर होता है। पृष्ठभूमि में बहुत से कारण छुपे रहते हैं जो कि एक बार को और कोई एक चिंगारी के रूप में तात्कालिक कारण काम करता है, जिसकी वजह से वो क्रांति प्रस्फुटित हो जाती है, जिसकी वजह से वो विद्रोह हो जाता है। और यही अठारह के विद्रोह के साथ भी हुआ कि पृष्ठभूमि में, परिप्रेक्ष्य में बहुत असंतोष जन्मता रहा और अठारह के विद्रोह का तात्कालिक कारण बना चर्बी लगे कारतूस ने। तो उपरोक्त जितने भी उत्तेजित वातावरण, मैं तो यही कहूँगी कि वातावरण बहुत उस समय उत्तेजित था। उत्तेजित वातावरण में दिसंबर अठारह में सरकार ने लोहे वाली बंदूक ब्राउन बैस के स्थान पर नवीन राइफल एनफील्ड का प्रयोग करने का निश्चय किया। अब इस राइफल का कारतूस जो था वो बोलिच आर्सेनल कारखाने में बनता था। इस कारतूस को प्रयोग करने के लिए उसके ऊपरी भाग को मुंह से काटना पड़ता था। इसका प्रयोग सबसे पहले डमडम, अंबाला और सियालकोट में किया जाना था। जनवरी अठारह में बंगाल की सेना में यह अफवाह फैल गई कि चर्बी लगे कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी है। कंपनी के गुप्त सचिव के ई और वी ए स्मिथ ने इस बात को स्वीकारा कि बुलिच शास्त्रागार में चर्बी प्रयुक्त की जाती है। भारतीय सैनिकों ने अंग्रेज़ों द्वारा उनके धर्म भ्रष्ट करने का आरोप लगाया और कहा कि अब शायद धर्म को भी हमारे ये लोग आहत कर रहे हैं और ये लगने लगा अब कि कि कहीं ना कहीं अब हमें शिवाजी बनना होगा और हमें आवाज़ उठानी होगी। अतः हम देखते हैं कि क्रांति के कारणों का मसविदा तो तैयार हो चुका था, किंतु चर्बी लगे कारतूसों ने चिंगारी का काम किया। लेकिन अब हम बात करेंगे कि कारणों के अलावा तीसरे नंबर पर असफलता के कारण। अठारह के विद्रोह सफल क्यों नहीं हो सका, हम उन कारणों पे चर्चा करेंगे। फिर हम बात करेंगे कि अठारह के विद्रोह के क्या परिणाम हुए। हमने पृष्ठभूमि पे चर्चा कर ली, हमने कारणों पे चर्चा कर ली। अब हम बात करेंगे कि ऐसे कौन से कारण थे जिसने अठारह के विद्रोह को सफल नहीं होने दिया या अठारह का विद्रोह असफल रहा। हम अब इस पे चर्चा करेंगे। विद्रोह के कारणों पर चर्चा करने के बाद अब हम बात करेंगे कि विद्रोह क्यों सफल नहीं हो सका, क्या कारण थे कि जिसकी वजह से अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह असफल रहा। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह यद्यपि पूरे भारत में तेज़ी के साथ फैला, किंतु समुचित जनता इसको जन आंदोलित नहीं कर सकी और अपने तात्कालिक उद्देश्य भारत से अंग्रेज़ों को निष्कासित करने का इसमें उसे सफलता नहीं मिली। किंतु हम ये भी कह सकते हैं कि इस विद्रोह के दूरगामी और दीर्घगामी परिणाम महत्वपूर्ण रहे। क्या कारण था विद्रोह के असफल होने का? पहला कारण था एकता का अभाव होना। जहां अंग्रेजी सेना पूरी तरह से संगठित थी और आधुनिक सैन्य सज्जा से सुसज्जित थी, वहीं भारतीय योद्धाओं में उद्देश्य, स्थान और क्षेत्र को लेकर के कहीं न कहीं विभिन्नता थी। कोई भी मजबूत संगठन ऐसा नहीं तैयार हो सका जो कि विद्रोह को गति प्रदान करता या दिशा दे सकता था। यही कारण है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह अखिल भारतीय जन आंदोलन का रूप धारण नहीं कर सका। दूसरा कारण ये था कि अधिकांश देशी नरेशों और सामंतों का विद्रोह में शामिल ना होना या कहिए राजभक्त बने रहना। 550 देशी रियासतें थीं, लेकिन उनमें से बहुत सारे ऐसे थे जो कि विद्रोह में शामिल नहीं हुए, या कहना चाहिए कि कुछ गिने चुने ही राजा थे जिन्होंने विद्रोह में अपनी भागीदारी को निश्चित किया था। अधिकांश राजा, जैसे कि हम कहें पटियाला, जिंद, ग्वालियर, हैदराबाद, पंजाब, बंगाल की रियासतों और राजाओं ने विद्रोह का समर्थन नहीं किया था। लॉर्ड एल्फिंस्टन ने बम्बई प्रेसिडेंसी में विद्रोह की आग को भड़कने से पहले ही दबा दिया था। तो कई ऐसे भी जगह थे राजस्थान के जहां पर लॉरेंस ने विद्रोह को दबा दिया था। तीसरा प्रमुख कारण था असफलता का निश्चित उद्देश्य का अभाव। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को अगर सफलता नहीं मिली तो उसका एक कारण था कि एक निश्चित उद्देश्य वहाँ पर नहीं था। हर कोई अपने अलग-अलग उद्देश्य के लिए, अलग-अलग अपने क्षेत्र के लिए इस विद्रोह में शामिल हुआ था और कहीं-कहीं तो ऐसा लगा कि निजी स्वार्थ की वजह से भी विद्रोह में वे लोग शामिल हुए थे। आंतरिक स्तर पर उनमें कोई राष्ट्रीय भावना नहीं थी और ना ही भविष्य को लेकर उनके पास कोई योजना थी। विनायक दामोदर सावरकर ने लिखा था कि यदि लोगों के सम्मुख सुस्पष्ट रूप से एक नया आदर्श रखा जाता तो शायद विद्रोह की स्थिति कुछ और होती। ये बात अक्षरशः सत्य साबित होती है। चौथा देशव्यापी प्रमुख कारण था कुशल नेतृत्व का अभाव।
बहादुर शाह ज़फ़र अपनी वृद्धावस्था के कारण और अपने दुर्बल व्यक्तित्व के कारण कुशल नेतृत्व नहीं दे सके थे। नाना साहब, तात्या टोपे, लक्ष्मीबाई, कुंवर सिंह, बख्त खान, अली मुल्ला, हज़रत महल आदि क्रांतिकारी नेताओं ने यद्यपि अपनी योग्यता से, अपने दृढ़ निश्चय से, अपने पक्के इरादों से इस विद्रोह में लड़े, उसमें शामिल हुए, किंतु उनका नेतृत्व अखिल भारतीय स्तर पर नहीं था। उनमें आपसी तालमेल का अभाव था और यहाँ तक कि वे एक दूसरे के प्रति उदासीन भी रहे, जो कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता का कारण बना। विद्रोहियों के साधन सीमित थे। कैसे? अंग्रेज़ों के पास एक सुसज्जित सेना थी और परिस्थितियाँ भी उनके अनुकूल बनती चली जा रही थी, क्योंकि क्रीमिया के युद्ध में अंग्रेज़ रूस को पराजित कर चुका था, इसलिए उनका मनोबल भी बहुत बढ़ा हुआ था। चीन का भी जो प्रसिद्ध अफीम का युद्ध था 1856 में, उसमें चीन हार चुका था। ये भी अंग्रेज़ों के मनोबल को बढ़ाने वाली ही घटना थी। और समुद्री मार्ग से अंग्रेज़ों के पास निरंतर बड़ी संख्या में सैनिक भारत आ रहे थे, क्योंकि उस समय समुद्री मार्ग पर अंग्रेज़ों का अधिकार था। डलहौजी की रेल डाक तार जो व्यवस्था थी, उससे भी विद्रोह को दबाने में अंग्रेज़ों को एक सफलता मिली या एक सहायक साबित हुई थी। जीटी रोड पर अंग्रेज़ों का पूरी तरह से नियंत्रण था। विद्रोह की सूचना नर्मदा के पार नहीं पहुंच सकी थी। इस प्रकार अंग्रेज़ों के पास साधनों की प्रचुरता थी और इसके बिल्कुल विपरीत भारतीयों के पास साधनों की, संसाधनों की कमी थी। और यही कारण है कि अंग्रेज़ों ने अपने साधनों से, अपने बल से इस विद्रोह को दबा दिया था। इस प्रकार विद्रोह की असफलता का वास्तविक कारण भारतीयों की वीरता, साहस, उनकी योग्यता में कमी होना नहीं था, बल्कि कहीं न कहीं शिक्षित वर्ग का उदासीनता, उन राष्ट्रीय भावना का ना होना, एक मजबूत संगठन का ना होना, एक बैनर तले इकट्ठा ना होना, ये कारण था जिसकी वजह से वो अपने तात्कालिक लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सके थे। परंतु यह विद्रोह व्यर्थ नहीं गया, बल्कि अंग्रेजी शासन को इसने हिला के रख दिया था, झकझोर के रख दिया था। अब हम बात करेंगे विद्रोह के परिणाम का कि क्या विद्रोह के परिणाम हुए। असफल होने के बाद भी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो परिणाम था वो बहुत ही महत्वपूर्ण था इतिहास में। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहने के लिए तो सफल नहीं था, लेकिन अगर हम इस पर चिंतन करते हैं तो हम पाते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के तात्कालिक और दूरगामी परिणाम अत्यंत महत्वपूर्ण हुए। क्या-क्या हुए उन बिंदुओं पे हम चर्चा करेंगे। सबसे पहला और महत्वपूर्ण परिणाम ये हुआ कि इसने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को, व्यापारियों के शासन को समाप्त कर दिया था और अब ब्रिटिश संसद और ताज के हाथों में शासन पहुंच गया था और ताज से, क्राउन से शासन की शुरुआत हो गई थी। अठारह के विद्रोह ने एक युग की समाप्ति की और एक नए युग के आगमन की द्योतक थी। इतना महत्वपूर्ण परिणाम इसका था। इसने भारतीय राजनीति को, भारतीय प्रशासन को, सामाजिक आर्थिक व्यवस्था को और यहाँ तक कि राष्ट्रीय भावना को भी गहरे रूप से प्रभावित किया था। महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र जो अठारह में आया था, जिसको कि अठारह का भारत सरकार अधिनियम कहा जाता था, ये एक महत्वपूर्ण परिणाम के रूप में हिंदुस्तान में आया था, जिसे कि इस अधिनियम के द्वारा क्या-क्या हुआ था। सबसे पहले भारतीय प्रशासन का नियंत्रण ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से निकल गया था और अब यह सीधा ब्रिटिश क्राउन के हाथों में हो गया था। मतलब ये कि अब ब्रिटिश ताज का एक व्यक्तिगत प्रतिनिधि के रूप में भारत में वो रहेगा। पहले जैसे वो कार्य कर रहे थे वैसे ही करेंगे और लेकिन उनके कार्य को और भी गरिमामय बना दिया गया था। अब उनको गवर्नर जनरल को ख़त्म कर दिया गया था, अब उन्हें वॉयसराय की उपाधि दी गई थी और उनको बहुत सारी विशेष सुविधाएं भी दी गई थी। देशी राजाओं की उनकी अखंडता की सुरक्षा की व्यवस्था की गई थी। अगला कंपनी ने कहा कि देशी राज्यों के साथ जो कुछ भी हमने संधियां की हैं, जो कुछ भी समझौते किए हैं, वो सबको मान्यता दे दी जाएगी, वो सब स्वीकार किए जाएंगे और सभी देशी राज्यों को अंग्रेजी अधिसत्ता के अंतर्गत कर दिया गया और सभी देशी नरेश ब्रिटिश राज्य के अधीनस्थ हो गए थे। 1876 में, 1876 में महारानी विक्टोरिया के द्वारा कैसर ए हिंद की उपाधि को और अठारह के जितने भी विद्रोही सामंत और तालुकेदार थे उन सबको सुविधाएं वापस कर दी गई थी। ये जो सामंत थे, ये जो देशी नरेश थे, ये सब अंग्रेजी सरकार के हिमायती बन गए थे। इस प्रकार अंग्रेज़ों ने भारत में फूट डालो और राज करो की नीति को अपनाई, जो कि आगे चलकर सफल भी रही और भारत के धार्मिक और सामाजिक मामलों में अहस्तक्षेप की नीति को भी उन्होंने स्वीकार कर लिया। सेना के संबंध में उन्होंने क्या निर्णय लिया? सेना के पुनर्गठन के लिए पील आयोग का गठन किया। अब पील आयोग के गठन में जो बात आई उसमें ये आया कि सैनिकों का अनुपात दो और एक का अनुपात होगा, मतलब दो भारतीय और एक अंग्रेज होंगे। जैसे अभी मैंने पहले बताया था कि पहले सेना का अनुपात क्या था, पाँच और एक का था, पांच भारतीय और एक होते थे, लेकिन उनको सुविधाएं उतनी नहीं थी। अब सेना का अनुपात दो भारतीय और एक यूरोपीय का हो गया था। अठारह के अधिनियम के द्वारा इंग्लैंड में एक भारतीय राज्य सचिव की नियुक्ति की गई थी, जिसकी सहायता के लिए पंद्रह सदस्यों की एक मंत्रणा परिषद बनी थी, जिसमें कि आठ ब्रिटिश सरकार से मनोनीत होते थे, नॉमिनेट होते थे और सात जो कंपनी के कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा चुने जाते थे।
1861 में लोक सेवा अधिनियम बनाया, जिसके अंतर्गत हर साल लंदन में एक प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी ताकि संभावित लोक सेवा में भी भर्ती किया जा सके। इस प्रकार अब मैं कंक्लूड करूंगी अपने व्याख्यान को। इस प्रकार अठारह का विद्रोह एक सामंती युग का अंत था करके एक नवीन युग के बीज को बो दिया था, जिसका नेतृत्व अब आने वाली शिक्षित भारतीय थे, जो आने वाले प्रगतिशील भारतीय थे, उनको करना था इसका अब नेतृत्व, जिनके अंदर राष्ट्रीय भावना विकसित हो चुकी थी, जो एक मजबूत संगठन को बनाने के लिए तैयार हो गए थे और आने वाले समय में यही शिक्षित और प्रगतिशील भारतीयों की पीढ़ी जो थी अंग्रेजी सरकार के लिए एक चुनौती की तरह सामने आई। धन्यवाद।